गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स पिछले वीडियो में हमने क्रिया विशेषण के विषय में पढ़ा। आज हम पढ़ेंगे संबंध बोधक, जिसे इंग्लिश में प्रीपोजिशन कहते हैं। आइए, इन वाक्यों में आप देखेंगे माता जी ऑफ़िस के अंदर हैं, पक्षी पेड़ के ऊपर बैठे हैं। इन वाक्यों में के अंदर तथा के ऊपर शब्दों के प्रयोग से वाक्य के संज्ञा या सर्वनाम शब्दों का संबंध वाक्य के अन्य शब्दों शब्दों से पूरी तरह स्पष्ट हो जाता है। अतः ये शब्द संबंध बोधक है। संबंध बोधक वे शब्द हैं जो संज्ञा या सर्वनाम शब्दों के साथ आकर कौरवों की सेना के आगे भीष्म पितामह थे। पत्र व्यवहार की परंपरा का विकास आज़ादी के बाद ही हुआ। इन वाक्यों में सभी रंगीन शब्द संबंध बोधक है। संबंध बोधक के भेद। इसके मुख्य तीन भेद होते हैं। पहला प्रयोग के अनुसार, दूसरा व्युत्पत्ति के अनुसार और तीसरा अर्थ के अनुसार। प्रयोग की दृष्टि से हिंदी में दो प्रकार के संबंध बोधक होते हैं। पहला वे संबंध बोधक जो संज्ञाओं की विभक्ति के पीछे आते हैं, जैसे के बिना, के पास, के यहाँ, के मारे, के ऊपर आदि। जैसे दर्द के मारे रोगी का बुरा हाल था। विद्यालय के चारों ओर एक सुंदर उद्यान है। मौत के आगे किसी का बस नहीं चलता। दूसरा, वे संबंध बोधक जो संज्ञाओं के पीछे बिना विभक्ति के आते हैं, जैसे यह चोरी कुछ दिन पहले हुई थी, कौरव सेना समेत मारे गए, पीठ पीछे निंदा करना अच्छी बात नहीं। दूसरा है व्युत्पत्ति की दृष्टि से। संबंध बोधक दो प्रकार के होते हैं, मूल संबंध बोधक तथा यौगिक संबंध बोधक। मूल संबंध बोधक जैसे बिना, तक, भर, समेत आदि तथा यौगिक संबंध बोधक जैसे किनारा प्लस ए किनारे, की प्लस और की ओर, के प्लस समान के समान। तीसरा अर्थ के अनुसार, अर्थ की दृष्टि से संबंध बोधक अनेक प्रकार के हैं। उनमें मुख्य निम्नलिखित है। पहला कालवाचक, जैसे के आगे, की, के पीछे, के पहले, के बाद। दूसरा स्थानवाचक, की अपेक्षा, के आगे। चौथा विनिमयवाचक, जैसे के बदले, की जगह। समानता या बराबरी सूचक, के समान, की तरह। विरोधवाचक, जैसे के विपरीत, के खिलाफ, के प्रतिकूल आदि।
व्यतिरेक वाचक जैसे के सिवाय, के अलावा। संग्रहवाचक जैसे भर, पर्यंत, तक आदि। साधनवाचक जैसे के द्वारा, के सहारे। दिशावाचक जैसे की ओर, की तरफ़। कारण सूचक जैसे के कारण, के लिए। संबंध सूचक जैसे के साथ, के संग, के समेत। उद्देश्य सूचक जैसे के लिए, के हेतु, की खातिर। विषय सूचक जैसे के विषय, के नाम आदि। संबंध बोधक एवं क्रिया विशेषण में हम अंतर को कैसे समझेंगे? आप वाक्य में इसको ध्यान देंगे कि हिंदी में कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो संबंध बोधक तथा क्रिया विशेषण दोनों में ही प्रयोग किए जाते हैं। जब इनका प्रयोग संज्ञा या सर्वनाम के साथ होता है तब ये संबंध बोधक कहलाते हैं, परंतु जब ये क्रिया की विशेषता प्रकट करते हैं तो क्रिया विशेषण कहलाते हैं। तो आप आसानी से वाक्य में इसको पहचान सकते हैं कि जब संज्ञा सर्वनाम के साथ प्रयोग हो तो यह संबंध बोधक है, परंतु जब वही शब्द क्रिया की विशेषता को बताए तो वो क्रिया विशेषण है। जैसे भीतर चलो, यहाँ पर भीतर क्रिया विशेषण है। संबंध बोधक दुकान के भीतर चलो, यहाँ इसका प्रयोग सर्व संज्ञा और सर्वनाम के साथ, संज्ञा और सर्वनाम के साथ हो रहा है। वह नीचे लेटा है, वह छत के नीचे लेटा है, वह यहाँ रहते हैं, ये, ये क्रिया विशेषण है। वे अपने चाचा जी के यहाँ रहते हैं, यहाँ यह संबंध बोधक है। तो आप ध्यान से इसको पढ़ेंगे। संबंध बोधक शब्द संज्ञा या सर्वनाम शब्दों के साथ आकर उनका संबंध वाक्य कंजक्शन जो आप इंग्लिश में पढ़ते हैं। इन वाक्यों को देखिए। मैं यहाँ इसलिए आया कि आपको आमंत्रित कर सकूँ। बादल उमड़े और बारिश शुरू हो गई। इन वाक्यों में आप देख सकते हैं कि और ये जो शब्द है ये एक से अधिक शब्दों या उपवाक्यों को जोड़ने का कार्य कर रहे हैं। ये शब्द समुच्चय बोधक है, यानी जो शब्द एक उपवाक्य या एक पद का संबंध दूसरे वाक्यों या पदों से जोड़ते हैं उन्हें हम समुच्चय बोधक शब्द कहते हैं। ये दो प्रकार के होते हैं, समानाधिकरण समुच्चय बोधक तथा व्यधिकरण समुच्चय बोधक। जो समुच्चय बोधक समान स्थिति वाले अर्थात स्वतंत्र पदों, वाक्यांशों या उपवाक्यों को समानता के आधार पर एक दूसरे से जोड़ते हैं उन्हें हम समानाधिकरण समुच्चय बोधक कहते हैं। जैसे विदुर ने दुर्योधन को बहुत समझाया परंतु हठी दुर्योधन न माना। दिनेश खेलकूद में अच्छा है और पढ़ने लिखने में तेज। यहाँ पहले और दूसरे वाक्यों में परंतु एवं और शब्द दो उपवाक्यों को जोड़ रहे हैं। ये दोनों शब्द समानाधिकरण समुच्चय बोधक है। समानाधिकरण समुच्चय बोधक के भेद आप देखेंगे पहला संयोजक, दूसरा विभाजक, तीसरा विरोधवाचक तथा चौथा परिमाणवाचक। तो इसको आप ध्यान से वाक्य में समझेंगे कौन सा संयोजक है, विभाजक है, विरोधवाचक है और परिमाणवाचक है। संयोजक, जो शब्द एक ही वर्ग के दो या दो से अधिक पदों, वाक्यांशों या उपवांश, उपवाक्यों को जोड़ने का काम करते हैं, उसे हम संयोजक कहते हैं। ये चार होते हैं, और, तथा, एवं, व। जैसे सीता, कमला और विमला खेल रही है। सूरदास तथा तुलसीदास हिंदी के महान कवियों में गिने जाते हैं। गांधी जी ने सत्य एवं अहिंसा का पाठ पढ़ाया। रमेश व सुरेश सगे भाई है। आदि तथा इत्यादि भी संयोजक है, परंतु ये एक ही वर्ग के पदों, वाक्यांशों या उपवाक्यों के अंत में प्रयोग किए जाते हैं, जैसे दया, ममता, परोपकार आदि मानवीय गुण हैं। मोटा, पतला, लंबा, ऊँचा इत्यादि विशेषण हैं। दूसरा देखेंगे विभाजक। जो शब्द एक ही श्रेणी के दो या अधिक वस्तुओं या व्यक्तियों आदि में किसी एक के ग्रहण या त्याग का बोध कराते हुए दो उपवाक्यों को जोड़ता है, उसे हम विभाजक कहते हैं। ध्यान देंगे कि एक ही श्रेणी के दो या अधिक वस्तुओं या व्यक्तियों आदि में से किसी एक के ग्रहण या त्याग का बोध कराते हुए दो उपवाक्यों को जोड़ते हैं, उन्हें हम विभाजक कहते हैं। जैसे, यह चित्र मोहन लाया होगा या दिनेश, न वह मुझसे बोला न मैं उससे बोला। या तो मैं साइकिल खरीदूँगा या कैमरा, चाहे यह ले लो चाहे वह ले लो। तीसरा है विरोधवाचक। जो समुच्चय बोधक दो उपवाक्यों को जोड़ते हैं पर दोनों का परस्पर विरोध बताते हैं, उन्हें हम विरोधवाचक कहते हैं। जैसे परंतु, लेकिन, बल्कि, पर, किंतु, मगर। जैसे कमलेश तो आ गई परंतु विमलेश नहीं आई, वह विद्यालय तो आया लेकिन काम करके नहीं लाया। वीर पुरुष अहंकारी नहीं होते बल्कि बल्कि विनम्र होते हैं। चौथा है परिमाणवाचक। जब समुच्चय बोधक दो उपवाक्यों को जोड़ता है तथा दूसरे उपवाक्य के परिणाम का बोध कराता है, तब उसे हम परिमाणवाचक, परिणामवाचक समुच्चय बोधक कहते हैं। जैसे अतः, इसलिए, अतएव। जैसे सवेरे से जोर की वर्षा हो रही थी, अतः कम विद्यार्थी विद्यालय गए, वह कमजोर है इस, इसलिए तेज नहीं चल सकता। समुच्चय बोधक का दूसरा भेद है व्यधिकरण समुच्चय बोधक। जो समुच्चय बोधक शब्द एक प्रधान उपवाक्य में एक या एक से अधिक आश्रित उपवाक्यों को जोड़ते हैं, उन्हें हम व्यधिकरण समुच्चय बोधक कहते हैं। जैसे गांधी जी कहा करते थे कि सत्य ही ईश्वर है। वह अपने पिताजी के साथ नहीं जा सका क्योंकि उसे पढ़ना था। इन वाक्यों में की और क्योंकि पद भी दो उपवाक्यों को जोड़ने का काम करने के कारण समुच्चय बोधक है, परंतु इन उपवाक्यों में से पहला उपवाक्य मुख्य उपवाक्य है तथा दूसरा आश्रित उपवाक्य है। ये समुच्चय बोधक स्वतंत्र उपवाक्यों को नहीं जोड़ते। व्यधिकरण समुच्चय बोधक आश्रय आश्रित का संबंध प्रकट करने वाले उपवाक्यों को जोड़ते हैं। तो अब ध्यान देंगे कि व्यधिकरण समुच्चय बोधक आश्रय आश्रित का संबंध प्रकट करने वाले उपवाक्यों को जोड़ते हैं। व्यधिकरण समुच्चय बोधक के भेद देखेंगे। कारणवाचक, उद्देश्यवाचक, संकेतवाचक, स्वरूपवाचक। कारणवाचक, जो समुच्चय बोधक दो उपवाक्यों को जोड़े और मुख्य उपवाक्य की बात का कारण बताए, उन्हें हम कारण समुच्चयवाचक कहते हैं, समुच्चय बोधक कहा जाता है। जैसे क्योंकि, चूंकि, की आदि। जैसे वह दौड़ में भाग नहीं ले सका क्योंकि वह बीमार था। मैं स्कूल से थोड़ी दूरी पर ही था कि मेरी साइकिल खराब हो गई। दूसरा उद्देश्यवाचक, जो समुच्चय बोधक दो उपवाक्यों को जोड़ते हुए मुख्य उपवाक्य की बात का उद्देश्य बताते हैं, उन्हें हम उद्देश्यवाचक समुच्चय बोधक कहते हैं। जैसे ताकि, जिससे, की आदि। उदाहरण देखेंगे। हमें सबके साथ प्रेम पूर्वक व्यवहार करना चाहिए ताकि अवसर पड़ने पर आ सके। तीसरा है संकेतवाचक। कुछ समुच्चय बोधक ऐसे हैं जो नित्य संबंधी हैं, इनमें से एक के आने के बाद दूसरे का संकेत हो जाता है। इन समुच्चय बोधकों को हम संकेतवाचक समुच्चय बोधक के नाम से जानते हैं। जैसे यदि, तो, यद्यपि, तथापि, जो, सो। जैसे कि यद्यपि वह निर्धन है तथापि ईमानदार है, यदि परिश्रम करोगे तो सफल भी होगे। स्वरूपवाचक, जो समुच्चय बोधक दो उपवाक्यों को जोड़ते हुए वाक्य के मुख्य कथन को आश्रित उपवाक्य में पूर्णतः स्पष्ट कर देते हैं, उन्हें हम स्वरूपवाचक कहा जाता है। जैसे मानो अर्थात जैसा कि। अस्तो मा सदगमय अर्थात हे प्रभु असत्य से सत्य की ओर चलो। हवा से हिलते पत्ते ऐसे लग रहे थे मानो वो वे मस्ती में झूम रहे हो। तो इस प्रकार आपने पढ़ा कि दो शब्दों, वाक्यांशों व वाक्यों को जोड़ने वाला शब्द समुच्चय बोधक कहलाता है। तथा समुच्चय बोधक शब्द के दो भेद होते हैं, समानाधिकरण एवं व्यधिकरण समुच्चय बोधक। समानाधिकरण समुच्चय बोधक समान स्तर वाले शब्दों, वाक्यांशों तथा वाक्यों को जोड़ते हैं। समानाधिकरण के भेद है संयोजक, विभाजक, विरोधवाचक एवं परि-, परिमाणवाचक। तथा व्यधिकरण समुच्चय बोधक मुख्य उपवाक्य में से एक या अधिक आश्रित उपवाक्यों को जोड़ते हैं।
और इसके चार भेद होते हैं, कारणवाचक, उद्देश्यवाचक, संकेतवाचक एवं स्वरूपवाचक। आप इसको ध्यान से पढ़ेंगे तथा एक्सरसाइज को सॉल्व करेंगे। आइए हम आगे पढ़ते हैं विस्मयादि बोधक। आप में वाह और अच्छा शब्द विस्मयादि बोधक है। अतः जिन शब्दों से बोलने या लिखने वाले के मन में विस्मय यानी आश्चर्य, हर्ष, शोक, घृणा आदि के भाव प्रकट हो, उन्हें हम विस्मयादि बोधक कहते हैं। यानी जो मनो मनोभावों को व्यक्त करने वाले शब्दों को हम विस्मयादि बोधक शब्द कहते हैं। मन में आश्चर्य हो, हर्ष हो, शोक हो या घृणा हो, तो इन भावों को प्रकट करने वाले शब्दों को हम विस्मयादि बोधक कहते हैं। इस विस्मयादि बोधक शब्दों, विस्मयादि बोधक शब्द की विशेषताएँ देखिए। इनका संबंध वाक्य के अन्य शब्दों से नहीं होता। ये प्रायः वाक्य के प्रारंभ में आते हैं। ये भावों की तीव्रता प्रकट करते हैं। इनके बाद विस्मयादि बोधक सूचक चिन्ह लगाया जाता है। कुछ प्रमुख विस्मयादि बोधक हैं। विस्मय यानी आश्चर्य बोधक, हर्ष बोधक, शोक बोधक, सावधानता सूचक, घृणा सूचक, अनुमोदन बोधक, स्वीकृति बोधक, अभिवादन बोधक तथा संबोधन बोधक और क्रोध सूचक। कभी-कभी संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया आदि शब्द भी विस्मयादि बोधकों के रूप में प्रयुक्त होते हैं। जैसे संज्ञा, हे राम यह क्या हो गया, सर्वनाम क्या तुम्हारे सामने कुछ नहीं हुआ, क्रिया जा जा मुझसे टकराने की कोशिश ना कर, विशेषण अच्छा तो तू मार खाकर ही जाएगा। यानी जिन शब्दों से हमें, जिन शब्दों से बोलने या लिखने वाले के मन में विस्मय, हर्ष, शोक, घृणा आदि के भाव प्रकट हो, जिन शब्दों से उन्हें हम विस्मयादि बोधक कहते हैं। आप ध्यान से इस पाठ को पढ़ेंगे तथा एक्सरसाइज को बनाएंगे। धन्यवाद।